YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आज इफ्तार पार्टी देंगे। कांग्रेस के अध्यक्ष बनने के बाद राहुल की ये पहली इफ्तार पार्टी होगी। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि इस पार्टी से विपक्षी एकजुटता की जमीन भी तैयार हो सकती है। इससे पहले कांग्रेस अध्यक्ष रहने के दौरान सोनिया गांधी ने 2015 में इफ्तार पार्टी का आयोजन किया था। तो आपको बता दें, ताज पैलेस होटल में राहुल की इफ्तार पार्टी में कांग्रेस के नेताओं के अलावा विपक्षी दलों के भी कई नेता शिरकत करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस पार्टी में विपक्ष के कई नेता पहुंचेंगे, जिसमें कर्नाटक के सीएम एचडी कुमारस्वामी, जेडीएस के अध्यक्ष एचडी देवगौड़ा का नाम शामिल है।
प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश को बांटने का काम किया है, नफरत फैलाने का काम किया है, युवाओं को, किसानों को, गरीब लोगों को धोखा दिया है। और वो जानते हैं कि हिंदुस्तान की जनता सत्य को समझती है और हिंदुस्तान की जनता भूलती नहीं है। युवा कह रहा है कि मैं युवा हूं, मेरे अंदर शक्ति है, मैं देश का भला करना चाहता हूं, मुझे रोजगार दो। और प्रधानमंत्री कह रहे हैं नहीं, तुम अपने देश को फायदा मत पहुंचाओ, तुम एक दूसरे से लड़ो, तुम एक दूसरे से लड़ो, काम करने की कोई जरूरत नहीं। मैं प्रधानमंत्री हूं, मेरे भाषणों से हिंदुस्तान चलेगा। वाजपेयी जी के खिलाफ कौन लड़े थे? हम लड़े थे। मगर जब वो बीमार हैं, पहले मैं वहां गया, क्योंकि मैं कांग्रेस पार्टी का सिपाही हूं और मैं बात समझता हूं कि जरूर वाजपेयी जी हमारे साथ, हमारे खिलाफ लड़े, मगर वाजपेयी जी ने हिंदुस्तान के लिए काम किया। वाजपेयी जी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री रहे और हम उस पद का आदर करते हैं। और अगर वाजपेयी जी आज बीमार हैं तो हम जाके उनके साथ खड़े होंगे। ये हमारा इतिहास है और ये हमारा धर्म है।